Good morning you all. आज हम लोग पढ़ते हैं colonialism, urbanisation एंड deurbanisation का पार्ट टू, और यहाँ पर हम लोग देखेंगे old and the new urban centres का डिफरेंस। ओल्ड अर्बन सेंटर कहने का मतलब सिटीज़, ओल्ड सिटीज़ वगैरह, दैट मीन्स ब्रिटिश रूल से पहले का, दैट मीन्स मुगल पीरियड का सिटी। और इसी तरह से न्यू अर्बन सेंटर या तो न्यू सिटीज़ कहने का मतलब ब्रिटिश टाइम का सिटीज़ का, ठीक है। दैट मीन्स ये दोनों में डिफरेंस, ब्रिटिश टाइम और मुगल टाइम का जितना भी सिटीज़ है दोनों का डिफरेंस क्या था ये हम लोग देखते हैं। तो first of all old urban centre का बारे में हम लोग बात करते हैं। That means urban centre before British, that means Mughal period का अर्बन सेंटर्स वगैरह। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो, अ, ओल्ड अर्बन सेंटर्स जो थे, ये अर्बन सेंटर्स को जनरली वाल्ड सिटीज़ भी कहते थे। दैट मीन्स ये अर्बन सेंटर्स जो हुआ करता था ब्रिटिश का आने से पहले का, टोटली आपका प्रोटेक्टेड रहते थे। दैट मीन्स फोर्ट सिटी रहते थे, किला रहते थे, चारों तरफ आपका सैनिक वगैरह तैनात रहते थे। और it is also surrounded by moat, M O A T, moat मतलब इसी तरह से शहर का चारों ओर आपका वाटर का एक डीप चैनल भी बना हुआ रहता था, ताकि कोई भी इन्वेडर आसानी से इन्वेड ना कर सके, दैट मीन्स हमला ना कर सके, ठीक है। और इसी तरह से आप ये ओल्ड सिटी दिल्ली का बात करेंगे तो दिल्ली जो है एक बड़ा सिटी है उस समय का, इसको डिवाइड किया हुआ था आपका डिफरेंट वार्ड या तो थाना में, और फिर इस तरह से वार्ड या तो थाना को डिवाइड किया हुआ था, अ, डिफरेंट मोहल्लास में, ठीक है। और दिल्ली का अगर बात करेंगे, ये टोटल आपका दिल्ली में 600 मोहल्लास और 18 थानास थे, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी होगा आपका और टेक्स्ट में, ठीक है। और इसी तरह से अगर हम लोग देखते हैं यहाँ पर शाहजहानाबाद, तो शाहजहानाबाद आपका ये ओल्ड सिटी दिल्ली जो है, ओल्ड दिल्ली जो है, पुरानी दिल्ली जो है, जो भी बोलो आप, उसी को जब इस्टाब्लिश किया गया शाहजहां, मुगल एम्पायर शाहजहां का टाइम में, वो उसी ओल्ड सिटी जो दिल्ली में एक सिटी का इस्टाब्लिशमेंट किया गया उसको कहते शाहजहानाबाद, जिसका इस्टाब्लिशमेंट किए थे शाहजहां मुगल एम्पायर ने, ठीक है। और इस सिटी को टोटली आपका, अ, सराउंड किया हुआ है, ये फोर्ट सिटी है और टोटल इसमें एंट्री गेट्स है आपका 14 गेट्स है, दैट मीन्स हुआ ऐसा ही करता था उस समय का सिटी, चारों तरफ से आपका सराउंडेड रहते थे वॉल से और वहाँ पर बीग बीग आपका गेट रहते थे, एंट्री पॉइंट रहते थे। इसी तरह से शाहजहानाबाद जो है इसमें आपका टोटल 14 गेट हुआ करता था और साथ साथ वहाँ पर एक पैलेस कॉम्प्लेक्स भी था। पैलेस कॉम्प्लेक्स मतलब वहाँ पर रेड फोर्ट, जहाँ पर आपका मुगल एम्पेरर रहा करते थे। और जामा मस्जिद जो है वो भी उसी में ही है आपका शाहजहानाबाद में। और ये जहान, जामा मस्जिद जो है एशिया का ही लार्जेस्ट मस्जिद है। और इसी तरह से यहाँ पर आपका हवेलीज वगैरह हुआ करता था। दैट मीन्स मुगल रूल का एक सिंबल है हवेलीज वगैरह। दैट मीन्स रिच पीपल रहने का जो घर है। ये जनरली मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग होते थे और जॉइंट फैमिली रहते थे। और इसी तरह से urban centre during British rule अगर बात करेंगे, that means new urban centre का बात करेंगे, तो न्यू अर्बन सेंटर जो होते थे ये एक नंबर तो बहुत बड़े भी होते थे, क्वाइट बिग होते थे और रोड वगैरह भी बहुत आपका ब्रॉड होता था, दैट मीन्स बड़ा बड़ा रोड होते थे। पार्क, उसका साथ साथ आपका प्लेग्राउंड और लाइट का बहुत अच्छा व्यवस्था होता था, ठीक है। और ब्रिटिश का जो रेसिडेंशियल बिल्डिंग जो होता था इसको कहते थे बंगलोस। जैसे कि यहाँ पर आपका मुगल पीरियड में हवेली और यहाँ पर आपका बंगलोस। बंगलोस जनरली आपका सिंगल स्टोरेज बिल्डिंग होता है और ये न्यूक्लियर फैमिली रहते हैं इसमें, ठीक है। होता ये भी बड़ा, किंतु यहाँ पर आपका हवेली जो होता है ये मल्टी स्टोरेज और जॉइंट फैमिली ज़्यादातर रहते थे। और इंडिया का ट्रेडिशन में यही है कि ज़्यादातर जॉइंट फैमिली रहते थे, अभी भी रहते हैं। और ये ब्रिटिश लोग का ट्रेडिशन यही है कि वो लोग जनरली आपका न्यूक्लियर फैमिली भी रहते हैं। और ये बंगलोज वगैरह ये सिंगल स्टोरेज बिल्डिंग और साथ साथ आपका ये जो है कि सिंगल स्टोरेज बिल्डिंग तो है ही, ठीक है। और न्यूक्लियर फैमिली वहाँ पर जनरली रहते हैं। और कुछ सिटी का बात करेंगे, जैसे कि मद्रास का बात करेंगे तो मद्रास आपका सिटी का यहाँ पर टू पार्ट में डिवाइड किया हुआ था, वाइट एंड ब्लैक बोल करके, white town and black town बोल करके। वाइट टाउन में जनरली ब्रिटिश लोग रहते थे और इसी तरह से ब्लैक टाउन जो होता था उस पर इंडियंस लोग रहते थे। इस तरह का आपका डिवीजन था, इस तरह का डिफरेंस है आपका ओल्ड सिटी और न्यू सिटी का। बाकी हम लोग बाद में पढ़ेंगे। Okay, thank you.